हेलो, इस वीडियो में हम MS Excel में Object फंक्शन के बारे में जानेंगे। तो सबसे पहले हम ये जानेंगे कि एक्सेल में Object फंक्शन का काम क्या है। अगर हम किसी एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर में काम कर रहे हैं और किसी दूसरे एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर का यूज़ करना चाहते हैं तो ये काम हम Object के द्वारा कर सकते हैं। जैसे हम एक्सेल में पेंट का काम करना चाहते हैं या एम एस वर्ड का काम करना चाहते हैं या एम एस पावर पॉइंट का काम करना चाहते हैं या किसी दूसरे एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर पर काम करना चाहते हैं तो ये काम हम Object फंक्शन के द्वारा कर सकते हैं। यहाँ पर हमने MS Excel को ओपन किया हुआ है और ये शीट यहाँ पे दी गई है। अगर हम यहाँ पे पेंट का काम करना चाहते हैं या पावर पॉइंट का काम करना चाहते हैं या एम एस वर्ड का काम करना चाहते हैं या किसी अन्य सॉफ्टवेयर का काम करना चाहते हैं तो ये हम कैसे करेंगे। इसको करने के लिए हम यहाँ पे इंसर्ट टैब पे जाएंगे। इंसर्ट टैब पे जाने के बाद टेक्स्ट ग्रुप में जाएंगे और टेक्स्ट ग्रुप में जाने के बाद यहाँ पे Object पे क्लिक करेंगे। ये Object डायलॉग बॉक्स यहाँ पे ओपन हो जाएगा। यहाँ पे Object टाइप में ये एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर यहाँ पे दिए गए हैं। हम किस एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर में काम करना चाहते हैं उस पे हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। जैसे सपोज करो हमने यहाँ पे हम पेंट का काम करना चाहते हैं तो हम यहाँ पे बिट मैप इमेज यहाँ पे क्लिक करेंगे, ओके पे क्लिक करेंगे। ओके पे क्लिक करने के बाद पेंट यहाँ पे ओपन हो जाएगा। इसको यहाँ से बड़ा करेंगे, ये पेंट यहाँ पे ओपन हो गया है। अब हम यहाँ पे इसको बड़ा करेंगे और यहाँ पे कुछ पेंट का काम करेंगे। जैसे हम यहाँ पे स्टार यहाँ पे लेते हैं, ये स्टार हमने यहाँ पे लिए, ये स्टार हमने यहाँ पे इंसर्ट किए, ये और इसके बाद ये, और ये हमने पेंट पे काम किया। इसके बाद यहाँ पे कलर फिल करेंगे हम, जैसे ये कलर हमने यहाँ पे फिल किया, यहाँ पे ये कलर, इसके बाद यहाँ पे ये कलर, ये कलर हमने पेंट पे ये काम कर लिया। काम करने के बाद ये जितना भी इंटरफेस यहाँ पे ओपन है ये पेंट का है। इसके बाद क्या करेंगे हम यहाँ पे इसको बंद कर देंगे। बंद करने से क्या होगा, ये जितना हमने पेंट पे काम किया हुआ है ये सारा काम हमारी एक्सेल शीट में आ जाएगा। ये देखो यहाँ पे हमने इसको क्लोज़ किया। क्लोज़ करने के बाद ये देखो ये हमारी एक्सेल शीट है। यहाँ पे ये जितना भी पेंट का हमने काम किया हुआ है ये काम यहाँ पे आ गया। अब इस काम को अगर हम यहाँ पे कहीं पे मूव करना चाहते हैं, जैसे यहाँ पे राइट हैंड साइड इसको ले जाना चाहते हैं तो इसको यहाँ पे ले जा सकते हैं, या इसका साइज़ कम या ज़्यादा करना चाहते हैं तो इसका साइज़ भी कम या ज़्यादा कर सकते हैं। इसको करने के लिए ये देखो पहले इसको नीचे ये ड्रैग किया, करने के बाद अगर इसका साइज़ कम करना है, यहाँ से कम करना है तो यहाँ से कम करेंगे। ये देखो कम हो रहा है, यहाँ से कम करेंगे तो ये कम हो रहा है।
कम होने के बाद अगर हम इसको राइट हैंड साइड ले जाना चाहते हैं तो हम इसको राइट हैंड साइड ले जा सकते हैं। जैसे नीचे यहाँ पे ले आए, इसके बाद यहाँ पे ले आए, इसके बाद यहाँ पे ले आए। इसके बाद अगर हम इस पेंट में कोई और काम करना चाहते हैं तो इस काम को भी हम कर सकते हैं। जब हम इसके ऊपर डबल क्लिक करेंगे तो पेंट का इंटरफेस यहाँ पे ओपन हो जाएगा। ये देखो यहाँ पे हमने इसको डबल क्लिक किया। डबल क्लिक करने के बाद ये देखो पेंट का इंटरफेस यहाँ पे ओपन हो गया। अब अगर हम यहाँ पे कुछ और चेंज करना चाहते हैं, जैसे यहाँ पे हमने टेक्स्ट को इंसर्ट करना है तो हम यहाँ पे टेक्स्ट को इंसर्ट कर सकते हैं। यहाँ पे टेक्स्ट पे क्लिक किया और यहाँ पे इसको ये ड्रैग किया। इसके बाद यहाँ पे अगर हम कुछ लिखना चाहते हैं तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं, जैसे यहाँ पे हमने लिखा स्टार्स, ये हमने लिखा, लिखने के बाद यहाँ पे क्लिक किया तो ये स्टार्स यहाँ पे आ जाएगा। जब हम इसको यहाँ से क्लोज करेंगे तो ये जो हमने यहाँ पे लिखा है ये हमारी एक्सेल शीट में आ जाएगा। ये देखो यहाँ पे इसको क्लोज किया, ये देखो एक्सेल शीट में ये स्टार यहाँ पे लिखा हुआ आ गया। तो इस प्रकार अगर हम यहाँ पे पेंट में कोई चेंजिंग करना चाहते हैं तो ये चेंजिंग हम यहाँ पे डबल क्लिक करेंगे और डबल क्लिक करने के बाद यहाँ पे पेंट की विंडो ओपन हो जाएगी और वहाँ पे जाके हम यहाँ पे कोई भी चेंजिंग कर सकते हैं। इसके बाद ये जो यहाँ पे ओपन है ये फाइल है पेंट की। अगर हम चाहते हैं कि इसका आइकन बन के आए और जब हम आइकन पे क्लिक करें तो वो फाइल ओपन हो जाए, तो ऐसा करने के लिए हम क्या करेंगे, इसको डिलीट करेंगे। डिलीट करने के लिए इसी के ऊपर क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद कीबोर्ड से डिलीट की प्रेस करेंगे। ये देखो ये डिलीट हो जाएगा। इसके बाद अगर पेंट का यहाँ पे हम आइकन बनाना चाहते हैं और आइकन पे क्लिक करके वो फाइल ओपन हो जाए, तो ऐसा करने के लिए हम यहाँ पे Object पे क्लिक करेंगे। Object पे क्लिक करने के बाद बिट मैप इमेज यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे दिया गया है डिस्प्ले एज आइकन, यहाँ पे इसको चेक करेंगे। चेक करने के बाद ये देखो जो आइकन यहाँ पे शीट में बन के आएगा, ऐसा आइकन बन के आएगा बिट मैप इमेज का। और ये आइकन हमने यहाँ पे लाना है शीट में, तो इसको लाने के लिए हम क्या करेंगे, इसको चेक करेंगे और इसके बाद यहाँ पे ओके, ओके पे क्लिक करने के बाद ये पेंट यहाँ पे ओपन हो जाएगा। इसको यहाँ से बड़ा करेंगे। बड़ा करने के बाद यहाँ पे कुछ बनाएंगे। इसके बाद यहाँ पे हम कोई और शेप लेंगे। यहाँ पे ये शेप ली हमने, यहाँ पे ये शेप यहाँ पे ली और ये शेप लेने के बाद इसको यहाँ पे कलर फिल करेंगे। जैसे कोई भी यहाँ पे कलर फिल कर दिया हमने, ये कलर हमने यहाँ पे रखा और ये यहाँ पे रखा, तो ये कलर हमने यहाँ पे फिल कर दिया। फिल करने के बाद जब हम यहाँ पे इसको क्लोज़ करेंगे तो क्लोज़ करने के बाद ये जो है ये फाइल ओपन नहीं होगी, इसका आइकन यहाँ पे बन जाएगा। ये देखो यहाँ पे इसको क्लोज़ किया, क्लोज़ करने के बाद इसको यहाँ पे सेंटर में ड्रैग करेंगे, यहाँ पे रखेंगे इसको। तो ये देखो ये फाइल का यहाँ पे आइकन यहाँ पे बन के आ गया है। अगर हम इस फाइल को देखना चाहते हैं कि इस फाइल में क्या है, तो इसको देखने के लिए हम इसके ऊपर डबल क्लिक करेंगे। ये डबल क्लिक किया तो डबल क्लिक करने के बाद ये देखो ये पेंट की फाइल यहाँ पे ओपन हो जाएगी। तो इस तरह से हम यहाँ पे एक्सेल शीट में आइकन भी यहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे इसको क्लोज़ किया तो ये देखो ये आइकन यहाँ पे आ गया है। अगर इस आइकन को हमने यहाँ से डिलीट करना है तो हम यहाँ पे इसके ऊपर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद कीबोर्ड से डिलीट की प्रेस करेंगे, ये यहाँ से डिलीट हो जाएगा। इसके बाद अगर हम यहाँ पे ये जो एक्सेल शीट है यहाँ पे एम एस वर्ड का काम करना चाहते हैं तो इसको करने के लिए फिर हम यहाँ पे Object पे जाएंगे। Object पे जाने के बाद Object टाइप पे जाएंगे और ये जितने भी हैं ये एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है, किसी के ऊपर हम क्लिक करके उस पे काम कर सकते हैं। तो हम यहाँ पे वर्ड पे काम करेंगे। तो वर्ड पे काम करने के लिए तो एम एस वर्ड पे काम करने के लिए यहाँ पे माइक्रोसॉफ्ट वर्ड डॉक्यूमेंट यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद अगर इसका आइकन हम बनाना चाहते हैं तो यहाँ पे क्लिक करेंगे, इसका आइकन यहाँ पे बन जाएगा। अगर नहीं बनाना है तो इसको अनचेक ही रहने देंगे और यहाँ पे ओके पे क्लिक करेंगे। ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो एम एस वर्ड का इंटरफेस यहाँ पे ओपन हो जाएगा। ये जितना भी है ये एम एस वर्ड का इंटरफेस है। तो यहाँ पे जितना भी हम काम करेंगे ये एम एस वर्ड से रिलेटेड करेंगे। तो इसको करने के लिए ये जो है ये एम एस वर्ड का काम करने के लिए यहाँ पे आ गया है। तो इसको यहाँ पे ड्रैग करेंगे, ये देखो ड्रैग किया और यहाँ पे इसको छोड़ा। तो ये इसके बीच में जितना भी काम करेंगे ये काम हम एम एस वर्ड का करेंगे। अगर हम यहाँ पे बार क्लिक करेंगे तो बार क्लिक करने से ये जो है इंटरफेस ये एक्सेल का आ जाएगा। जब हम इसके ऊपर डबल क्लिक करेंगे तो यहाँ पे एम एस वर्ड का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। ये देखो इसके ऊपर डबल क्लिक किया तो इसके ऊपर डबल क्लिक करने के बाद ये देखो ये एम एस वर्ड का इंटरफेस यहाँ पे ओपन हो गया है। इसके बाद अगर हम यहाँ पे कुछ भी लिखेंगे, जैसे डॉक्यूमेंट कमांड लिखेंगे इज इक्वल टू रैंड और इसके बाद एंटर प्रेस किया तो ये देखो ये यहाँ पे आ जाएगा। ये इसको ड्रैग करेंगे और जहाँ भी इसको ले जाना चाहते हैं वहाँ पे छोड़ देंगे, ये यहाँ पे आ जाएगा। आने के बाद ये देखो ये एम एस वर्ड पे हमने काम किया हुआ है। ये काम करने के बाद अगर हम इसको बोल्ड में करना चाहते हैं तो इसको सारे को सिलेक्ट करेंगे। ये सिलेक्ट किया, बी पे क्लिक किया, ये बोल्ड हो गया। यहाँ पे अगर इसका साइज़ कम या ज़्यादा करना चाहते हैं तो यहाँ से इसका साइज़ कम या ज़्यादा कर सकते हैं। ये देखो ये साइज़ दिया गया है, फोर्टीन रखा, ये साइज़ और ज़्यादा हो गया।
इसके बाद अगर इसको रिसाइज़ करना चाहते हैं तो यहाँ से इसको पीछे ड्रैग करेंगे, ये देखो रिसाइज़ हो गया। इसको और यहाँ पे ऊपर करेंगे, ये देखो रिसाइज़ भी हम इसको कर सकते हैं। अगर बुलेट्स यहाँ पे लगाने जाते हैं तो हम इसको सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे बुलेट्स लगाएंगे। जैसे हम कौन से बुलेट्स यहाँ पे लगाने जाते हैं, जैसे यहाँ पे सपोज करो हम ये बुलेट्स यहाँ पे लगाने जाते हैं, ये देखो यहाँ पे लग जाएंगे ये। इसके बाद अगर इसको सेंटर में करना है तो ये सेंटर में रख दिया, ये सेंटर में आ जाएगा। या इसको राइट साइड करना है या लेफ़्ट साइड करना है, लेफ़्ट साइड करना है तो यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये लेफ़्ट साइड हो जाएगा। इसके बाद अगर हम इसको हाईलाइट करना चाहते हैं तो ये सेलेक्ट किया, सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे इसको हाईलाइट कर दिया, इस कलर से हमने इसको हाईलाइट कर दिया। तो ये जितना भी है हम यहाँ पे एम एस वर्ड का काम कर सकते हैं। इसके बाद अगर हम यहाँ पे एक्सेल का काम करना चाहते हैं तो हम क्या करेंगे, इस यहाँ पे बार यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये देखो ये एक्सेल का इंटरफेस यहाँ पे ओपन हो जाएगा और एम एस वर्ड का इंटरफेस यहाँ से चला जाएगा। तो एम एस वर्ड के इंटरफेस को दोबारा यहाँ पे लाने के लिए हम यहाँ पे डबल क्लिक करेंगे, वो इंटरफेस यहाँ पे आ जाएगा। ये देखो डबल क्लिक किया, फिर से ये एम एस वर्ड का इंटरफेस यहाँ पे आ गया। और एम एस वर्ड का जितना भी काम अगर हम यहाँ से करना चाहते हैं तो यहाँ से हम वो काम कर सकते हैं। तो इस प्रकार हम Object फंक्शन का यूज़ करके किसी भी दिए गए एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर का यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल। धन्यवाद।